Hello friend, welcome back to AC TRADING GYAN। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं national aluminium share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं nalco का जो स्टॉक है उसमें अच्छी खासी तेजी हमें देखने को मिल रही है और तेजी के साथ साथ जो बड़ी बात है वो नीचे की तरफ आप देखिए यहाँ पर वॉल्यूम में ग्रोथ भी दिख रही है। ये देखिएगा कल के कंपेयर में अगर आज का वॉल्यूम देखेंगे तो अच्छा खासा वॉल्यूम हमें यहाँ पर देखने को मिला है और ये वॉल्यूम क्या करेगा, यहाँ पर जो बाइंग लोड करके आ रही है यहाँ पर इसको पुश करेगा और ऊपर की तरफ यदि 83 का लेवल ब्रेक होता है तो डेफिनेटली यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट मिलता हुआ आपको दिखाई देने वाला है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है जिसे हमने यहाँ पर कर दिया हाईलाइट। अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, ये देखिएगा स्टॉक जो है यहाँ पर ये देखिए इस वाले लेवल पे अगर आप बात करें तो यहाँ से स्टॉक नीचे की तरफ गिरता है और सीधा जो गिरावट होती है वो कहाँ तक आ जाती है लेकर के स्टॉक को, तो आप देखेंगे सिक्सटी सेवन रुपीज़ तक आपको स्टॉक के अंदर यहाँ पर गिरावट देखने को मिल जाती है। इसके बाद स्टॉक में एक हल्का सा करेक्शन आता है ऊपर की तरफ, ये देखिएगा इस वाले करेक्शन के बाद अगर हम बात करें तो फिर से स्टॉक नीचे की तरफ जाता है और नीचे कहाँ तक, तो वापस देखेंगे नीचे की तरफ सपोर्ट लिया स्टॉक ने सिक्सटी सेवन पे और यहाँ से स्टॉक फिर तेजी करता हुआ ऊपर गया और ऊपर की तरफ लगभग एट्टी थ्री रुपीज़ के लेवल को, एट्टी थ्री प्लस के लेवल को यहाँ पे टच करने के बाद स्टॉक में फिर करेक्शन आया। इस बार जो करेक्शन आता है वो छोटा करेक्शन रहता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। लेकिन एक चीज यहाँ पर बार बार देखी गई, स्टॉक बार बार एट्टी थ्री के आसपास के लेवल को टच करने की कोशिश करता है और ऊपर की तरफ जाने की भी कोशिश करता है, लेकिन यहाँ पे सफलता हाथ नहीं लगती और यहाँ पर कोई भी ब्रेकआउट होता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई नहीं देता। और फाइनली आप देखेंगे यहाँ पे 83 पे जाने के बाद, इस वाले 83 पे जाने के बाद स्टॉक नीचे की तरफ लोड करके आ गया और 67 पे आपको फिर से एक बार स्टॉक यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें स्टॉक ऊपर की तरफ चल रहा है और ऊपर की तरफ चलते हुए स्टॉक जो है यहाँ पर पहुंच चुका है एटी रुपीज थर्टी पैसे पे। यदि स्टॉक कंसिस्टेंटली अपनी तेजी को बनाए रखता है तो आपको यहाँ पर रडार पर रखना होगा कि स्टॉक जो है, देखिए पहले जहां पर एंट्री करवाई थी सत्तर रुपए पे, उसका जो टारगेट था वो था एट्टी थ्री रुपीज का, तो वो तो आपको अचीव होगा ही। लेकिन मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करना चाहता हूँ कि यदि यहाँ पर एट्टी थ्री के आसपास अगर आप देखें और ब्रेकआउट मिल जाए तब आपको इस रडार पर रखना होगा। डेफिनेटली आप टारगेट बुक कीजिए, लेकिन यहां पर ध्यान दीजिएगा कि 83.5 के ऊपर अगर स्टॉक जाता है और सस्टेन करता है, यहां पर अगर सस्टेन दिखता है वो स्टॉक, तो आपको ऊपर की तरफ क्या करना चाहिए, यहां पर 95 तक के टारगेट आप रख सकते हैं, लेकिन अपने स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट शिफ्ट कर दीजिएगा। ऐसा ना हो कि जो आपने प्रॉफिट यहां तक गेन किया है वो भी आप यहां पर खोने की कोशिश करें। तो फिर फ्रेश एंट्री की अगर बात करते हैं तो फ्रेश एंट्री के लिए मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा कि ऊपर की तरफ आप देखिए जो ग्रीन कलर की लाइन आ रही है, यह है 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ये यहाँ पर ब्रेक होता हुआ आपको दिखाई देगा। मतलब 82.20 के ऊपर स्टॉक ब्रेकआउट करे और सस्टेन करे, मतलब लगभग वही समझ लीजिए कि 83 के ऊपर अगर स्टॉक जाकर के सस्टेन करे तब आप यहाँ पर एंट्री करें। फिलहाल एंट्री ना करें क्योंकि यहाँ से हो सकता है कि वापस से स्टॉक नीचे आए, जैसा पहले भी लोड करके आए। देखिए आप यहाँ से भी आपको स्टॉक नीचे आता हुआ दिखाई दिया था पहले, तो वापस भी हो सकता है कि स्टॉक नीचे आ जाए। इसीलिए जब तक ब्रेकआउट ना हो तब तक यहाँ पर एंट्री ना करें, ब्रेकआउट होता एंट्री करें और नीचे की तरफ उसके बाद रखेंगे हम क्या 75 का स्टॉप लॉस और ऊपर की तरफ नाइंटी फाइव रुपीज का आपका रहेगा target. लेकिन इस बात का ध्यान रखिए, जो लोग ऑलरेडी इसके अंदर एंट्री कर चुके हैं वो अपने स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट शिफ्ट करके ही यहाँ पर क्या करें, अपनी होल्डिंग को कंटिन्यू करें। 83 के आसपास स्टॉक जो है वहां से ऊपर जाता है तो एक दो रुपए का स्टॉप लॉस रखें बस और ऊपर की तरफ अपनी होल्डिंग को कंटिन्यू रख करके ब्रेकआउट का भी यहाँ पर वेट किया जा सकता है। तो फ्रेंड फ्रेश एंट्री की बात हमने कर ली कि कहां पर एंट्री करना है, क्या टारगेट और क्या स्टॉप लॉस रखना है, और जो ऑलरेडी होल्ड किया हुआ है उनके लिए भी मैंने बता दिया कि उनको किस तरीके की स्ट्रेटेजी को यहाँ पर यूज करना चाहिए। तो फ्रेंड यही था हमारा national aluminium share को लेकर के टेक्निकल व्यू। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.